Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो लेकर के आई हूँ ये है प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण। ये एक टॉपिक है। फिर उसके बाद से शैक्षिक वैश्वीकरण है, शैक्षिक वैश्वीकरण क्या होता है, ग्लोबलाइजेशन है, त्रिभाषा सूत्र क्या है, फिर उसके बाद से ती, ती, तीन सर्व शिक्षा अभियान है, फिर उसके बाद से आपका मिड डे मील है। तो ये सारे टॉपिक आज के क्लास में हम कवर करेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि प्रारंभिक शिक्षा प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण है क्या, ठीक है, इसका मीनिंग समझेंगे। देखिए, सबसे पहले तो समझिए कि प्रारंभिक शिक्षा क्या है, एलिमेंट्री एजुकेशन क्या है। तो एलिमेंट्री एजुकेशन का मतलब होता है प्राइमरी प्राइमरी एजुकेशन, ठीक है, प्राइमरी एजुकेशन है प्राथमिक शिक्षा। तो प्राथमिक शिक्षा को प्रारंभिक शिक्षा बोल रहे हैं, एलिमेंट्री एजुकेशन। अब ये है कि एलिमेंट्री एजुकेशन यानी प्राइमरी एजुकेशन को सार्वभौमिकरण करना। अब आप बोलोगे सार्वभौमिकरण क्या है मैम? सार्वभौमिकरण का मतलब होता है कि उस चीज को हर एक बंदे के पास पहुंचाना, हर एक बंदे, सार्वभौमिकरण ये सभी के पास होना, उस चीज को सभी के पास होना। जैसे हम बोलते हैं ना कि विकास जो है सार्वभौमिकरण प्रक्रिया है, यानी कि विकास जो है, डेवलपमेंट जो है वो सभी के साथ होता है। तो ऐसी चीज़ें जो सभी के साथ होती है या सभी के पास होती है उसको हम सार्वभौमिकरण कहते हैं। तो इसीलिए हमें प्राइमरी एजुकेशन को यानी कि प्राथमिक शिक्षा को, प्रारंभिक शिक्षा को देश के बच्चे बच्चे तक, प्रत्येक इंसान तक जो है पहुंचाना है। यही जो है संकल्प लिया गया था और इसी को जो है नाम दिया गया प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। पहले कॉमन लैंग्वेज में हम समझ लेते हैं और उसके बाद से हम बुकिश लैंग्वेज देखते हैं ना, तो समझना इजी हो जाता है और फिर हम उसको अपने सेंटेंस में लिख सकते हैं। देखिए, प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण प्राथमिक शिक्षा सार्वजनिक शिक्षा का दूसरा रूप रूप है। इस प्रकार प्राथमिक शिक्षा को प्रत्येक नागरिक के लिए सुलभ बनाना, शिक्षा को लोकव्यापी या सार्वभौमिक बनाना, यही है प्राथमिक प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण। के जी सैयदन के अनुसार प्राथमिक शिक्षा का संबंध किसी वर्ग या समूह से नहीं है, अपितु इसका संबंध देश की समस्त जनता से है, हर एक प्रत्येक इंसान से है। यह प्रत्येक स्तर पर जीवन का स्पर्श करती है। इसी प्रकार हंटर आयोग ने कहा है प्राथमिक शिक्षा को जनसाधारण की शिक्षा मानना चाहिए। मतलब कि ये अपने दिमाग में बैठा ही लेना चाहिए कि ये प्राथमिक शिक्षा जो है हर एक व्यक्ति के लिए कंपलसरी है और ये चीज़ जो है हर एक व्यक्ति के दिमाग में भी होना चाहिए कि जैसे मुझे जीने के लिए जो है खाना ज़रूरी है, पीना ज़रूरी है, उस तरह से मुझे ये प्राइमरी एजुकेशन यानी प्राथमिक शिक्षा लेना जरूरी है। तो ये चीज़ों चीज़ें करना ही सार्वभौमिकरण कहलाता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की संशोधित कार्य योजना वर्ष उन्नीस सौ बानवे में चौदह वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों के लिए वर्ष दो हज़ार तक औसत स्तर की निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करने को व्यक्त किया है। ये सारी चीज़ें जितनी भी हमारे आ, <clears throat> नीति बनते आई उसमें भी ये डिस्कस किया गया। तो उन्नीस सौ छियासी की उन्नीस सौ छियासी में जो शिक्षा नीति बनी थी, जिसमें राजीव गांधी को ऐसा फील हुआ कि हम जो है वैज्ञानिक दृष्टिकोण से और टेक्नोलॉजी की दृष्टि से हम बहुत पीछे जा रहे हैं, तो उन्होंने मीटिंग बुलाई और मीटिंग बुला करके अपने सभी लोगों से सजेशन लिया कि हम शिक्षा के मामले में जो है पीछे जा रहे हैं, तो इसके लिए हमें एक नीति, एक पॉलिसी बनानी होगी जो पूरे देश में लागू हो। तो उसी समय ये विचार विमर्श होने के बाद उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में हर एक बात को ध्यान दिया गया, जिसमें ये बात भी था कि बच्चों को जो है, सभी बच्चों को शिक्षा देनी है, लेकिन कुछ कमियां थी इसमें। तो फिर राष्ट्रीय शिक्षा नीति को उन्नीस सौ बानवे में इसको बोल सकते हैं मॉडिफाई किया गया और मॉडिफिकेशन में ये बोला गया कि हम जो है प्राइमरी एजुकेशन को निःशुल्क रखें। जो हमारा प्राइमरी एजुकेशन है उसको हम निःशुल्क सभी बच्चों तक पहुंचाएं, ये ज़रूरी है। चौदह वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों के लिए वर्ष दो हज़ार दो हज़ार तक औसत स्तर की निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करने को व्यक्त किया। तो ये चीज़ें हुई। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं कि इस कार्य योजना के उद्देश्य क्या थे, तो नामांकन और बीच में पढ़ाई जाने वाली पढ़ाई छोड़ने वालों तथा शिक्षा पूरी करने वालों में सामाजिक समूहों के आधार पर अंतर पाँच प्रतिशत से कम करना। ये ध्यान में रखना कि जो एडमिशन हो रहा है, देखिए होता क्या था ना कि ठीक है, ये इन लोगों ने जो टारगेट बनाया कि बच्चों का एडमिशन करवाएंगे, तो एडमिशन तो हो जाता था, आप पेरेंट्स से जा करके आप फ्री में एडमिशन लेना था तो पेरेंट्स तो आपको मैं बोलूँ तो नाइन्टी परसेंट पेरेंट्स एडमिशन ले लेते थे, लेकिन क्या होता था कि वो लोग जो है स्कूल कंटिन्यू नहीं करते थे, बीच में पढ़ाई छोड़ देते थे। तो ये बात पे भी ध्यान दिया गया कि पढ़ाई छोड़ने वाले तथा शिक्षा पूरी करने वाले में जो है अंतर जो है वो कम रहे। एडमिशन नाइन्टी परसेंट हुआ है तो हम ट्राई करें कि नाइन्टी परसेंट बच्चे ही जो है स्कूल से पास आउट होकर निकले, उसको जो है वो चालीस परसेंट और तीस परसेंट तक ना चला जाए। इस तरह से जो है फेरबदल हो जाता था। प्राथमिक शिक्षा बीच में छोड़ने वाले छात्रों की कुल दर दस प्रतिशत से कम करना, <clears throat> मतलब सोचिए आप टारगेट रखा जा रहा है कि ये दस प्रतिशत से कम किया जाए तो कितना कम होता होगा, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा ही कम हो जाता तो होगा।
औसत उपलब्धि स्तर को निर्धारित न्यूनतम स्तर से कम से कम पच्चीस परसेंट बढ़ाना और सभी प्राथमिक विद्यालयों के विद्यार्थी द्वारा मूलभूत साक्षरता और विभिन्न प्रकार की योग्यताओं को उपलब्धियों को सुनिश्चित करना। राष्ट्रीय मानदंडों के अनुरूप सभी बालकों को प्राथमिक शिक्षा कक्षाएं एक से पाँच अथवा जहां तक संभव हो अथवा इसके समतुल्य अनौपचारिक शिक्षा उपलब्ध कराना। तो ये सारी चीज़ों का जो है उद्देश्य रखा गया किसमें, सार्वभौमिकरण करने के दृष्टि से कि हमें जो है ये करना है। और ये उन्नीस सौ छियासी की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनी उसी को उन्नीस सौ बिरानवे में जो है मॉडिफाई किया गया और मॉडिफाई करके इसमें जो है ये सारी चीज़ें और उसमें ऐड की गई। तो ये सारा प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण है। ये उन्नीस सौ छियासी की राष्ट्रीय नीति ये हर जगह पे होते आया है। अब आइए हम दूसरा पॉइंट देखेंगे, शैक्षिक वैश्वीकरण। शैक्षिक वैश्वीकरण यानी कि एजुकेशनल ग्लोबलाइजेशन क्या है? तो इसका मतलब देखिए <clears throat> globe, सार्वभौमिकरण का मतलब समझे कि सभी के पास पहुंचना, ग्लोबलाइजेशन का मतलब कि विश्व स्तर पर सब जगह पहुंचना। तो ये भी वही है, शिक्षा के फैलाव एवं विस्तार से है। शैक्षिक वैश्वीकरण का अर्थ जो है शिक्षा के फैलाव एवं विस्तार से है। शिक्षा के क्षेत्र का विस्तार करना ही शैक्षिक वैश्वीकरण है। दोनों का अर्थ अप्रोक्सीमेटली सेम है। इसके अंतर्गत शिक्षा की संस्थाओं को अन्य देशों में स्थापित करने की योजनाओं का निर्माण किया जाता है और शैक्षिक प्रशासन या शैक्षिक संगठन की स्थापना की जाती है। शिक्षा के वैश्वीकरण द्वारा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की व्यवस्था करना आसान हो जाता है, क्योंकि आप जो है वर्ल्ड लेवल पे डील कर रहे हो तो वहाँ से भी तो आपको बहुत कुछ सीखना होगा, तो आप वहाँ से सीखोगे तो हम अपने कंट्री में लेकर आएंगे, तो इसलिए इजी हो जाता है। वैश्वीकरण का अर्थ है अपने विचारों, संस्कृति, नैतिक मूल्यों या शिक्षा का विश्व भर में प्रचार करना। तो वैश्वीकरण का मतलब आपको समझ में आ गया क्या होता है। तो शैक्षिक वैश्वीकरण क्या हो जाता है कि शिक्षा को जो है विश्व लेवल पे यानी कि वर्ल्ड लेवल पे उसका विस्तार करना। वैश्वीकरण को भूमंडलीकरण के नाम से भी जाना जाता है। अब देखिए वैश्वीकरण अगर भूमंडलीकरण के नाम से आ जाए तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों का मीनिंग सेम है। सामान्य अर्थों में अगर हम कहें तो राष्ट्र अपने राष्ट्र की विचारधारा का विश्व में प्रचार करना ही वैश्वीकरण है। वैश्वीकरण से आशय तकनीकी, आर्थिक ज्ञान, नैतिक मूल्य, अपने विचारों को सीमा से बाहर विस्तार करना है। तो यहाँ पे आपको वैश्वीकरण का मतलब समझ में आ गया। अब देखेंगे वैश्वीकरण की विशेषता क्या है। वैश्वीकरण एक अंतर्राष्ट्रीय प्रक्रिया है, बिल्कुल सही, इंटरनेशनल लेवल का प्रोसेस है यह। यह किसी निश्चित क्षेत्र की घटना या विचारों को विश्व में प्रचार एवं प्रसार करती है। वैश्वीकरण निरंतर चलने वाली एवं उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, एग्जैक्टली करेक्ट।
यह परिवर्तनशील है, इसमें स्थायित्व गुणों का समावेश नहीं होता, मतलब इसमें हमेशा चेंज होते रहता है ये, क्योंकि हम वर्ल्ड लेवल पे जब डील कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम वहाँ से आए दिन सीखेंगे और परिवर्तन होते रहता है, चेंज होते रहता है, तो उसको हम एडप्ट करेंगे। तो इसीलिए जो है इसमें स्थायित्व तो नहीं होता है, कुछ भी जो है स्टेबल नहीं होता है कि हो गया तो हो गया, इसमें चेंजेस होते रहता है। वैश्वीकरण के संबंध में विश्व से है, वैश्वीकरण का संबंध किससे है? विश्व से, यानी कि वर्ल्ड लेवल से है। अब हम देखेंगे कि वैश्वीकरण के उद्देश्य से इसके जो है उद्देश्य क्या है। तो सबसे पहला है वैश्वीकरण का मुख्य उद्देश्य अपने विचारों का विश्व में प्रचार एवं प्रसार करना है। ठीक है, वैश्वीकरण का उद्देश्य विश्व में एकजुटता लाना है, जिससे वैश्विक समस्याओं का, यानी कि जो वर्ल्ड लेवल पर समस्याएं हैं, प्रॉब्लम है, उसका सामना किया जा सके। ज्ञान और आर्थिक स्रोतों की खोज एवं विस्तार करना, उत्पन्न वैश्विक समस्याओं का समाधान करना, अंतर्राष्ट्रीय संप्रभुता की रक्षा करना एवं शांति व्यवस्था कायम करना, ये जो है ग्लोबलाइजेशन यानी वैश्वीकरण के उद्देश्य हैं। अब हम निष्कर्ष लिखेंगे कि एक्चुअली में वैश्वीकरण का क्या अर्थ निकलकर सामने आता है हमारे अनुसार। निष्कर्ष आप जानते हो ना कि हर जगह पे आपको लिखना है। तो शैक्षिक वैश्वीकरण शिक्षा की गुणवत्ता में वृद्धि करने का एक उत्तम मार्ग है। बिल्कुल, हम जैसे कि अभी अपने कंट्री लेवल पे कर रहे हैं, फिर हम इससे बाहर जाएंगे तो वहाँ से भी तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो जाहिर सी बात है कि हम अपना एक रास्ता बना रहे हैं डेवलपमेंट का, जिसके द्वारा शिक्षा से जुड़े समस्त पहलुओं का प्रचार प्रसार किया जाता है, जिससे उस देश का वर्चस्व अन्य देशों में पड़ता है और उसका विकास अन्य देशों की तुलना में अधिक होता है। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है भाषाओं में त्रिभाषा सूत्र। ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अलग तरीके से भी आ जाता है, आपको पूछ देगा, नोट्स लिखने में दे देगा, शॉर्ट में देता है ये भी क्वेश्चन। त्रिभाषा सूत्र के पे नोट्स लिखें या त्रिभाषा सूत्र क्या है, त्रिभाषा सूत्र से आप क्या समझते हैं, इसके क्या महत्व है, कुछ भी इस तरह से त्रिभाषा यानी कि आपका थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला कहीं भी लिख देना तो आपको ये लिखना है। आइए समझते हैं कि त्रिभाषा सूत्र एक्चुअली में है क्या। पहले इसको चलिए, त्रिभाषा सूत्र का प्रारूप भाषा से संबंधित समस्याओं को सुलझाने के लिए तैयार किया गया। सबसे पहले तो ये समझिए कि थ्री लैंग्वेज पैटर्न जो है वो स्टार्ट क्यों हुआ। तो वो इसलिए हुआ क्योंकि हमारे इंडिया जैसे कंट्री में बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं, जहाँ पे हर क्षेत्र में लैंग्वेज वहाँ पे जाकर के चेंज हो जाता है। तो इस समस्या को सुलझाने के लिए जो है और किस किस लैंग्वेज में जो है शिक्षा दी जाए, शिक्षा का माध्यम जो है कौन सा लैंग्वेज हो, इन सारे समस्याओं को सुलझाने के लिए थ्री लैंग्वेज का जो पैटर्न है, प्रारूप है या फॉर्मूला है, वो लाया गया। प्राथमिक स्तर पर कितनी भाषाएं सिखाई जाए, इस संदर्भ में भारत सरकार ने यह सूत्र अपनाया है जिससे हम त्रिभाषा सूत्र की संज्ञा देते हैं। इंडिया में बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं, लेकिन अब ये देखना कि कौन सी ती, तीन लैंग्वेज या कौन कौन से लैंग्वेज जो है प्राइमरी लेवल तक बच्चे को सिखाया जाए, ये एक समस्या है ना। कहीं से बंगाली है, पंजाबी है, मराठी है, क्या क्या सिखा सकते हैं आप। तो इसके लिए जो है इन्होंने ये फॉर्मूला बनाया। इसके अंतर्गत कक्षा पहली से कक्षा बारहवीं तक पाठ्यक्रम में विभिन्न भाषाओं के समावेश को निर्देशित किया गया। तो जब ये फॉर्मूला बना तो क्लास फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक बना कि कौन कौन से लैंग्वेज जो है कहाँ कहाँ पे शामिल होंगे। त्रिभाषा सूत्र के अनुसार हिंदी भाषा हिंदी भाषा भारतीय और हिंदी भाषा भाषी क्षेत्रों में भाषा शिक्षण के लिए अलग अलग निर्देश हैं। सामान्यतः दोनों ही स्थितियों में प्रत्येक शिक्षार्थी के लिए तीन भाषाओं का अध्ययन किया जाना अति आवश्यक है। तीन भाषाओं का शिक्षण क्रम से दिया जाना भी निर्देश दिया गया। अब ये किस क्रम से होंगे, देखिए यहाँ पे जो ये क्रम दिया गया है। सबसे पहले मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा के अनुसार शिक्षार्थी को आरंभ में उनकी मातृभाषा में शिक्षण दिया जाना चाहिए, अर्थात प्राथमिक स्तर में मातृभाषा अति आवश्यक है। मातृभाषा का मतलब हो गया क्षेत्रीय भाषा, जो बच्चा जिस क्षेत्र में जन्म लिया है वहाँ पे जो भाषा बोली जाती है उस भाषा में ही शिक्षा दिया जाना। जैसे मान लीजिए कि कोई बच्चा जो है कोलकाता में जन्म लिया, तो कोलकाता में जन्म लिया तो मोस्ट ऑफ लोग बंगाली बोलते हैं। तो जब वो स्कूल पढ़ने को जाएगा एकदम स्टार्टिंग में, तो उस समय अगर आप उसको इंग्लिश में या हिंदी में बात करोगे तो उसको तो समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि उसके घर का इन्वायरमेंट तो बंगाली है, सब लोग बंगाली बोलते हैं। इसीलिए ये कंपलसरी किया गया कि जो प्राइमरी लेवल के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको उनकी क्षेत्रीय भाषा में जो है वो शिक्षा दी जाएगी। ठीक है। दूसरा जो रखा गया, इसके पश्चात संघ की राजभाषा हिंदी एवं संघ की ही सह राजभाषा अंग्रेजी का भी शिक्षण दिया जाना चाहिए। अब हुआ कि जो संघ यानी देश है उसकी जो राजभाषा हिंदी है और उसका जो सपोर्टिव लैंग्वेज है वो इंग्लिश है, तो इनका भी जो है एजुकेशन होना चाहिए। तीसरा आया, तीसरे स्तर पर आधुनिक भारतीय भाषा अथवा विदेशी भाषा जो उपयुक्त दोनों के अंतर्गत नहीं होना चाहिए एवं शिक्षण माध्यम के रूप में प्रयोग की जाने वाली भाषा से अलग हो। तो तीनों भाषाओं के अध्ययन के अपने अपने महत्व एवं प्रयोजन है। तो ये तीन भाषाएं जो है वो रखी गई। तीसरे स्तर पर जो आधुनिक भारतीय भाषा है, जो जो अभी भारत में बोली जाने वाली भाषा है, या जो जो विदेशी भाषा जो है, इन दोनों में से कोई भी एक चूज़ करके और उसके अकॉर्डिंग जो है उसको टीचिंग में शामिल किया जाए। प्रथम भाषा का महत्व इस बात को लेकर शिक्षार्थी उस भाषा से अनौपचारिक रूप से पहले से ही परिचित होता है, अतः शिक्षार्थी को स्कूल शिक्षा के समय ही उसके माध्यम से अध्ययन में सरलता होती है। अब जैसे प्रथम भाषा जो रखा गया है वो रखा गया है क्षेत्रीय भाषा, तो इसका फ़ायदा तो आप लोग को पता चला ही कि अब बच्चा जो है अपने जिस माहौल से आ रहा है, जहाँ जिस भी घर से आ रहा है, वहाँ पे जो भाषाएं बोली जा रही हैं वही भाषा अगर उसको स्कूल में भी मिलेगा तो वो फैमिलियर होगा, उसको थोड़ा सा लगेगा कि हाँ यही चीज़ तो मैं वहाँ भी कर रहा हूँ, तो उसको समझ में ईजिली आएगा। इसीलिए क्षेत्रीय भाषा रखा गया है प्रथम में। द्वितीय भाषा की बात करें तो द्वितीय भाषा का महत्व इस बात के लिए संभव है कि प्रथम भाषा में बड़े स्तर पर संवाद एवं सूचनाओं को संग्रहण करना मुश्किल हो। इस प्रकार की स्थिति में इस भाषा का अध्ययन शिक्षार्थी को अधिक से अधिक सहायता प्रदान करे। इस भाषा के विशेष प्रयोजन हैं, जैसे विभिन्न प्रकार की सूचनाओं को इकट्ठा करने एवं ज्ञान को अर्जित करने हेतु सचेतन एवं स्वदेशी सीखी जाती है। देखिए, दूसरी भाषा इसलिए रखा गया जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों थे, आ, क्योंकि जो भी क्षेत्रीय भाषा है उससे हम आगे जा कर के जो हमारी जो पढ़ाई है जो आगे बढ़ रही है उस लेवल पे जाके कम्युनिकेशन करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। उस लैंग्वेज में जो है ज्ञान अर्जन करना डिफ़िकल्ट है, इसीलिए दूसरी भाषा को रखा गया है ताकि उस भाषा में जो है बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान को अर्जित कर पाए। तीसरी भाषा, तृतीय भाषा शिक्षण के भी अपने विशिष्ट महत्व हैं। इस संबंध में ध्यातव्य है कि हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को उल्लेखित किया गया है। यह व्यक्ति के लिए सभी भाषाओं को जान पाना असंभव है। मतलब टोटल जो है इंडिया में बाईस लैंग्वेजेस है जो कि आठवीं सूची में इसको मान्यता दी गई है।
मान्यता दी गई है, तो अभी और भी जिनको अभी तक मान्यता नहीं मिली है, किंतु किसी न किसी रूप में मूल रूप से सभी भाषाओं की शब्द रचना अंतर संबंधित होती है। इस प्रकार की स्थिति में उपयुक्त दोनों भाषाओं के माध्यम से कोई भी व्यक्ति संवाद स्थापित करने के योग्य न हो, तब उसे तीसरी भाषा के माध्यम से सफलता मिले। अब क्या है कि ये जो दोनों भाषाएं हैं, प्रथम और द्वितीय, अगर इससे जो है बच्चे को नहीं समझ में आ रहा है या फिर वो उसको जो है समझने में कठिनाई हो रही है, तो जो है तृतीय भाषा का उपयोग किया जाए। तीसरी भाषा के रूप में हिंदी भाषा भाषी प्रदेशों के शिक्षार्थी को दक्षिण भारतीय भाषा जैसे तमिल अथवा अथवा किसी दूसरी भाषा का अध्ययन ज़्यादा कारगर हो सकता है। वास्तव में यह संकल्पना अति प्रशंसनीय भी है। ऐसा करने से कोई भी व्यक्ति स्वाभाविक रूप से अपने समस्त देश के भ्रमण का ही नहीं बल्कि दूसरे स्थान की संस्कृतियों की भी गहरी समझ विकसित कर सकता है। अतः भाषा संबंधी समस्याओं के निपटारे हेतु त्रिभाषा सूत्र अति आवश्यक है। ठीक है, अब हम देखेंगे सर्व शिक्षा अभियान। सर्व शिक्षा अभियान के लक्ष्य, उद्देश्य, महत्व, क्यों स्टार्ट हुआ, क्या इसका रीजन था, ये सारी चीजें। स्वतंत्र भारत भारत के नेतृत्व ने भारतीय शिक्षा भा, ने प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण, जैसे कि हमने ऊपर में पढ़ा, तो प्रारंभिक शिक्षा सार्वभौमिकरण के लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्राथमिक औपचारिक और गैर औपचारिक शिक्षा के लिए प्रावधान बनाए थे। सही है, बट उतना सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था। तो दिसंबर दो हज़ार दो में अधिक नियमित संविधान छियासीवां संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो का लक्ष्य छह से चौदह वर्ष के आयु वर्ग के सभी बालकों के लिए शिक्षा को निःशुल्क तथा अनिवार्य मौलिक अधिकार बनाना है। तो क्या किया गया कि चलिए निःशुल्क तो पहले से बोला गया था कि छह से चौदह वर्ष तक के लिए दिया जाएगा और सभी बच्चों को शिक्षा मिलनी चाहिए, शिक्षा के सार्वभौमिकरण में सोचा गया। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ कर दिया गया कि शिक्षा को मौलिक अधिकार में रख लिया गया, मतलब फंडामेंटल राइट में हर एक बच्चे का, हर एक व्यक्ति का जो है शिक्षा उसका अधिकार है, इसमें इसको रखा गया। इस पर इस पर बल देने के लिए संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार में एक नया अनुच्छेद इक्कीस को जोड़ा गया, इक्कीस क को जोड़ा गया। इसका पाठ इस प्रकार है: राज्य छह से चौदह वर्ष की आयु के सभी बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की एक ऐसे तरीके से व्याख्या करेगा जो राज्य कानून द्वारा निर्धारित करे। भारत में प्रारंभिक शिक्षा को विनियमित करने के लिए सरकार ने नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे में जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम को प्रचालन करना तथा लक्ष्य कार्यनीतियों को प्रचालन करना तथा लक्ष्य निर्धारण पर अमल करना है। तो इस तरह से ये चीज़ें बनाई गई।
<clears throat> अभी देखिए इसका महत्व हम देखते हैं। सर्व शिक्षा अभियान में यही हुआ कि इसको फंडामेंटल राइट के तौर पे ले लिया गया और छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की बात की गई। प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के अंतर्गत प्रारंभ किए गए सर्व शिक्षा अभियान के परिणाम स्वरूप प्राथमिक शिक्षा का कार्य क्षेत्र विस्तृत हुआ। इसके अंतर्गत शिक्षा के विभिन्न कार्यक्रम और योजनाओं को लागू किया गया। क्या क्या है? सबसे पहले स्कूल दाखिला अनुपात जो उन्नीस सौ साठ से इकसठ में इकतीस पॉइंट एक परसेंट था, वर्ष दो हज़ार तीन से चार में बढ़ करके पचासी परसेंट हो गया। मैंने मैंने आपको क्या बताया कि एडमिशन तो पचासी परसेंट तक हो रहा था। वर्ष दो हज़ार एक में विद्यालय नहीं जाने वाले बच्चों की संख्या बत्तीस करोड़ थी, जो वर्ष दो हज़ार पाँच तक घटकर ओनली छियानवे लाख हो गई, यानी एक करोड़ से भी कम। वर्ष दो हज़ार एक के बाद लगभग दो लाख नए स्कूल खोले गए और लगभग पाँच लाख नए शिक्षकों की नियुक्ति की गई। प्रथम कक्षा से आठवीं कक्षा तक पढ़ने वाले सभी लड़कियों एवं अनुसूचित जातियों जनजातियों के लगभग छह करोड़ बच्चों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें वितरित की गई। ठीक है, इस तरह से ये सारा काम हुआ है, तो ये सफलता तो मिलेगा ही। सर्व शिक्षा अभियान सफल रहा था। सर्व शिक्षा अभियान को ये शॉर्ट में एस एस ए के नाम से जाना जाता है। ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान सफल रहा था। तो ये सारे डाटा दिए गए हैं, आप देख लीजिएगा। वैसे तो भारत सरकार ने दो हज़ार पंद्रह तक के लिए सर्व शिक्षा अभियान के निम्नलिखित उद्देश्य को निर्धारित किया। पहला था, जिन क्षेत्रों में विद्यालय नहीं है वहां नए विद्यालयों की स्थापना करना और मौजूदा विद्यालयों की अवसंरचना में विस्तार करना एवं रख रखाव करना, स्कूलों में स्कूलों में शिक्षकों की कमी को दूर करना और मौजूदा शिक्षकों के लिए सेवा प्रशिक्षण कार्यों की व्यवस्था करना, ट्रेनिंग देना। तो ये सारी चीज़ें जो है सर्व शिक्षा अभियान के तहत की गई। अब आइए, हमारा लास्ट टॉपिक है मिड डे मील योजना। ये भी आपका शॉर्ट में ही आता है, लेकिन आता जरूर है, ये क्वेश्चन आ ही जाता है। चलिए देखते हैं मिड डे मील योजना। <clears throat> देखिए, एक मैं आपको शॉर्ट में एक स्टोरी टाइप बता रही हूँ। जब हमारा <clears throat> जब हमारा देश आज़ाद हो गया था तो शिक्षा एक बहुत बड़ी चुनौती बन करके हमारे लिए रह गई थी। बच्चों को स्कूल बुलाना, गरीबी वैसे ही थी, भूखमरी भी हुआ था, तो ये सारी चीज़ें होने के बाद भी सभी बच्चों को स्कूल में बुलाने के लिए बहुत सारी जो है स्कीम लाई गई। उसी में से एक स्कीम था मिड डे मील योजना, मतलब कि जो बच्चे स्कूल आएंगे उनको खाना मिलेगा। आखिर में खाने के लिए ही तो जाके वो कहीं काम कर रहे हैं, तो वो चीज़ें उनको स्कूल में ही मिल जाएगी। <clears throat> मिड डे मील योजना के तहत कक्षा एक से आठ साल तक के सरकारी सरकारी सहायता प्राप्त और स्थानीय निकाय स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को ही नहीं बल्कि शिक्षा गारंटी योजना और वैकल्पिक और अभिनव शिक्षा केंद्रों में पढ़ने वाले बच्चों को दोपहर का एक समय का पौष्टिक भोजन, जिसमें तीन सौ कैलोरी ऊर्जा और न्यूनतम आठ से बारह ग्राम प्रोटीन देने के लिए, जिससे उनमें कुपोषण जैसी बीमारी न पनपे और शिक्षा के प्रति उनका आकर्षण बढ़ाने के लिए Akshara Dasoha mid day meal scheme शुरू की गई। ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को शुरू की गई इस योजना का संचालन पूरे देश में किया जा रहा था। यह योजना हर स्कूल में शुरू की गई और इस योजना के तहत मिलने वाला दोपहर मिड डे मील स्कीम बिल्कुल फ्री दिया जाता है। योजना के तहत सरकारी विद्यालय में पढ़ने वाला कोई भी छात्र इस योजना के लिए पात्र है। जो भी सरकारी स्कूल में पढ़ता है सभी बच्चा जो है इस मिड डे मील के को ले सकता है। शुरू में मिड डे मील प्रोग्राम, यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों को कैसे खिलाया जाता है। शुरू में mid day meal programme P P T को आंगनबाड़ी में शुरू किया गया था। स्टार्टिंग में ओनली आंगनबाड़ी में जो है स्टार्ट किया गया था और वहीं पे भोजन बनाया जाता था। लेकिन अब इस योजना के तहत संबंधित स्कूल में ही भोजन बनाया जाता है और इसके लिए इस योजना के तहत दो हज़ार चार में एक संशोधन किया गया था। मिड डे मील के तहत दाल, सब्जी पकाने का तेल, मसाले, ईंधन, <clears throat> मजदूर मजदूरी कर्मियों को दे पारिश्रमिक या एजेंसी को दे राशि के लिए प्रति विद्यालय प्रति खा, दिन खाना पकाने की लागत एक रुपये प्रति बच्चा दिया जाता है। <coughs> मान लीजिए कि दो सौ बच्चे हैं तो दो सौ रुपये हो गया। ट्रांसपोर्ट सब्सिडी भी पहले के अधिकतम पचास रुपये प्रति क्विंटल से बढ़ाकर सौ रुपये कर दिया गया। तो ये सारा इसका बजट है। अब ये मिड डे मील योजना कब शुरू की गई? बच्चों में कुपोषण की कमी को, अब यहाँ पे ये भी पूछ सकता है कि मिड डे मील योजना क्यों शुरू की गई, तो बच्चों में कुपोषण की कमी को दूर करने और सरकारी स्कूल में नियमित बच्चों को बुलाने और शिक्षा के प्रति बच्चों का आकर्षण बढ़ाने के लिए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को देश के दो हज़ार चार सौ आठ ब्लॉकों में शुरू की गई थी। शुरू में इस योजना को मध्याह्न भोजन योजना के नाम से जाना जाता था। सर्वप्रथम इस योजना को सरकारी विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों के लिए शुरू किया गया था, लेकिन वर्ष दो हज़ार तीन में इसका विस्तार शिक्षा गारंटी केंद्र और वैकल्पिक व नवाचारी शिक्षा केंद्रों में पढ़ने वाले बच्चों तक कर दिया गया। अक्टूबर दो हज़ार सात से इसका देश के शैक्षणिक रूप से पिछड़े तीन हज़ार चार सौ उनासी बाल ब्लॉकों में कक्षा सिक्स टू एट से पढ़ने वाले बच्चों तक विस्तार कर दिया गया।
वर्ष दो हज़ार आठ से नौ में यह कार्यक्रम देश के सभी क्षेत्रों में उच्च प्राथमिक स्तर पर पढ़ने वाले सभी बच्चों के लिए कर दिया गया है। तो इस तरह से ये योजना जो है वो चली है। ये भी शॉर्ट में आता है तो ज़्यादा नहीं है, पाँच नंबर चार नंबर में आएगा, इतना काफ़ी है। तो आज का जो हम क्लास लेकर आए हैं फ्रेंड्स, इसमें से मोस्ट ऑफ क्वेश्चन आएगा ही आएगा, आप ये मान लीजिए। इसको अच्छे से इसकी तैयारी कीजिएगा। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.